नमस्ते, आदाब, सलाम। Healthy Hum की आज की वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करते हैं, अगर आपको मंथ में टू टाइम पीरियड्स आ रहे हैं, यानी कि आपके पीरियड इनरेगुलर है और जल्दी जल्दी आ रहे हैं, या फिर ये कहे कि पीरियड 10 से 20 दिन के अंदर दोबारा आ जाते हैं, तो आपका क्या-क्या प्रॉब्लम उससे आपके साथ में हो सकती है। ये क्वेरी मेरे पास में बहुत ज़्यादा आ रही है और कमाल की बात तो ये है कि ये प्रॉब्लम अब छोटी-छोटी लड़कियों को भी हो रही है। तो बात करते हैं इस प्रॉब्लम के बारे में। दरअसल दो महीने में दो पीरियड आने का मतलब है कि एक पीरियड सर्कल ख़त्म हुआ आपका और उसके कुछ दिन बाद ही यानी 10 से 15 दिन के अंदर आपको पीरियड आ गई है। ये कहे कि पहला पीरियड का जो डेट है, पहले पीरियड से नेक्स्ट पीरियड के बीच में सिर्फ 15 से 20 दिन का गैप या इससे कम गैप आपका जो है पीरियड महीने में दो बार आना कहलाता है। अब बात करते हैं कि इससे क्या-क्या आपको प्रॉब्लम हो सकती। सबसे पहली प्रॉब्लम जो इसके साथ में आती है, अगर आपके पीरियड इसी तरीके से रहे तो आपके हार्मोन्स ज़्यादा गड़बड़ हो जाएंगे, जिससे कि आपको आगे जाके फ्यूचर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। सेकंड प्रॉब्लम इसमें आती है कि आपका जो यूट्रस होता है उसके ऊपर स्वेलिंग आ जाती है अगर आपका ज़्यादा पीरियड होता है। यूट्रस स्वेलिंग की वजह से आपको पेन रहने लगता है, आप कंसीव नहीं कर पाते, कंसीव करते हैं तो मिसकैरेज हो जाता है, तो ये भी प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आपको हो जाएगी। थर्ड आती है कि ब्लीडिंग प्रॉब्लम। ब्लीडिंग प्रॉब्लम का मतलब ये है कि आपको होने लगता है कभी ज़्यादा फ्लो कभी कम फ्लो। ऐसा होगा कि फर्स्ट पीरियड में आपको बहुत ज़्यादा फ्लो होने लग जाएगा, सेकंड पीरियड में कम फ्लो होगा, तो ये भी आपको एक प्रॉब्लम आ सकती है। नेक्स्ट आते हैं आपको कि ब्लड की कमी। जब आपको बहुत ज़्यादा ब्लड आपका लॉस होता है इसमें, तो आपके अंदर ब्लड की कमी आ जाएगी। नेक्स्ट आएगा फिर कि आपको कमज़ोरी, थकान, अनिद्रा, ये प्रॉब्लम भी बहुत ज़्यादा कॉमन होती है, इस इस तरीके की प्रॉब्लम है। फिर होगा आपका कि शरीर आपका टूटा टूटा रहेगा, आपको कुछ भी खाने का मन नहीं करेगा, इतनी कमज़ोरी आ जाएगी तो आपको उठने बैठने में प्रॉब्लम हो जाएगी। आता है आपके ब्लीडिंग जब आपको होती है तो एलर्जी बहुत ज़्यादा हो जाती है ऐसे में, क्योंकि जो आपके पैड होते हैं वो अगर आपको इतने ज़्यादा लगे रहेंगे, क्योंकि ब्लड हो निकलता है बार बार पीरियड में, तो पैड लगे रहते हैं, उससे वजह से आपको इन्फेक्शन और एलर्जी की प्रॉब्लम भी हो सकती है। नेक्स्ट आता है जो कि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है कि आपको ओवरी में एग बनने में दिक्कत होगी, जिससे आपको कंसीव करने में प्रॉब्लम हो जाएगी, तो ये भी आपकी सोचने वाली बात है। अब क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ये उठ रहा है कि अगर हमें ऐसा हो रहा है तो हम क्या करें। इस चीज़ के लिए मैं पहले वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन फिर से अगर आपकी क्वेरी होगी तो आप मुझे क्वेश्चन कर सकते हैं। आपकी जो भी क्वेरी आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं जहाँ तक हो सकेगा पॉसिबल आपको जवाब देने की कोशिश और आपके लिए इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन लाने की कोशिश करूँगी। Thank you so much. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।